आप इन words को पढ़िए, COMB, इसको क्या पढ़िएगा आप? कॉम्ब, इसको P pneumonia, इसको ऑटोमन, इसको पालम, इसको नाइफ, इसको हावर। जो उच्चारण आप पढ़ रहे हैं वो क्या है? बिल्कुल रॉन्ग है, गलत है। इसका सही प्रोनाउंसिएशन होगा comb, pneumonia, autumn, palm, knife, hour. तो ये सही उच्चारण हम कैसे जानेंगे? हम कैसे जानेंगे कि इसका सही उच्चारण यही होगा? यहाँ पर देखिए, इसको कॉम पढ़ेंगे, B silent है, इसको निमोनिया, P silent है, इसको ऑटम, यहाँ पर एन साइलेंट है, इसको पाम पढ़ेंगे, l silent है, इसको नाइफ पढ़ेंगे, के साइलेंट है, इसको आवर पढ़ेंगे, एच साइलेंट है। तो अगर शुद्ध शुद्ध अंग्रेजी सीखना है तो हमें silent words को जानना पड़ेगा, नहीं तो हम प्रोनाउंसिएशन गलत कर लेंगे। तो आज के इस वीडियो में हम आपका ये टेंशन भी दूर करने वाले हैं। वीडियो में अगर लास्ट तक आप बने रहे तो ये जो साइलेंट वर्ड का जो प्रॉब्लम है ये खत्म हो जाएगा। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो silent words का पहला रूल ये है कि यदि किसी वर्ड में एम के बाद या टी से पहले बी आ जाए तो वह B silent रहता है। इसको आप नोट कर लीजिए। एम के बाद अगर बी आएगा फिर भी B silent, और टी से पहले बी आएगा तो फिर भी B silent. एग्जाम्पल समझते हैं। देखिए BOMB, M के बाद बी, यहाँ देखिए एम के बाद बी आया तो बी यहाँ साइलेंट, ये हो जाएगा बॉम्ब, इसको पढ़ेंगे बॉम्ब, इसमें बी का उच्चारण नहीं होगा। देखिए कॉम, इसको पढ़ेंगे कॉम, एम के बाद बी है, इसको पढ़ेंगे कॉम, B silent है। यहाँ देखिए THUMB, इसको थंब पढ़ेंगे, थंब, थंब पढ़ेंगे तो गलत हो जाएगा, बी एम के बाद है, एम के बाद B silent रहता है। अब देखिए लैम, इसको लैम पढ़ेंगे, लैम्ब नहीं, LAM lamb, इसको पढ़ेंगे डाउट। क्यों? क्योंकि टी से पहले B silent रहता है, टी से पहले बी आया है तो इसको डाउट पढ़ेंगे, इसको डेट पढ़ेंगे, DET, यहाँ पर बी क्या होगा? साइलेंट, टी से पहले है। इससे पहले आपको ये पता था नहीं ना, तो आप इसको ध्यान से समझिए और इसको नोट कीजिए। अब चलिए दूसरा रूल पढ़ते हैं ताकि हमारा अंग्रेजी शुद्ध हो जाए, सही से हम अंग्रेजी बोल पाए। रूल नंबर 2 पर चलते हैं। रूल नंबर 2 में बोल रहा है एन तथा एस से पूर्व, मतलब पहले, एन तथा एस के पहले अगर पी आ जाए तो P silent होता है। एन तथा एस के पहले अगर पी आ जाए तो P silent रहता है। एग्जाम्पल समझते हैं। देखिए PNEUMONIA, इसको पढ़ेंगे न्यूमोनिया, क्योंकि एन से पहले पी है, पी क्या हो जाएगा? साइलेंट, इसको न्यूमोनिया पढ़ेंगे। यहाँ पर देखिए PSALM, इसको क्या पढ़ेंगे? साम, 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 P silent, क्योंकि एस से पहले यहाँ पर पी है, एन तथा एस से अगर पहले पी हो तो साइलेंट होता है। इसको पढ़ेंगे साइकोलॉजी, यहाँ देखिए एस से पहले पी है, साइकोलॉजी। इसको पढ़ेंगे न्यूमेटिक्स, न्यूमेटिक्स क्योंकि एन से पहले पी है, तो एन तथा एस से पहले अगर पी आ जाए तो P silent होता है। अब चलिए रूल नंबर 3 देखिए, यहाँ पर एम के बाद एन साइलेंट रहता है, एम के बाद अगर एन आ जाए तो एन साइलेंट रहता है। जैसे ऑटम में देखिए AUTUMN, M के बाद एन आया, इसको पढ़ेंगे ऑटम, ऑटमन पढ़ेंगे तो गलत हो जाएगा क्योंकि एन साइलेंट है। यहाँ पर इसको पढ़ेंगे कॉलम, COLUMN, M के बाद एन है तो एन साइलेंट, कॉलम।
HYMN, इसको पढ़ेंगे हिम, हिम, क्योंकि N silent है। तो आप समझ रहे हैं कि M के बाद अगर N आ जाए तो N silent होता है। अब इसको भी नोट कीजिए। अगला रूल चलिए पढ़ते हैं। अब ये चौथा रूल देखिए, M F K एवं D से पहले L silent रहता है। M F K और D से पहले अगर L आ जाए तो L silent रहता है। एग्जाम्पल देखिए सब पर एक एक। M, यहाँ देखिए पाम, इसको पढ़ेंगे पाम, M से पहले L आ गया इसीलिए L silent है, पाम। सेकेंड में देखिए इसको हाफ पढ़ेंगे, हाफ, क्योंकि F के पहले L आ गया तो L silent, half. Third में देखिए टॉक पढ़ेंगे, TALK, के के पहले L आ गया तो L silent, talk. इसको वुड पढ़ते हैं, WOULD, क्योंकि D के पहले L आ गया तो इसको वुड पढ़ेंगे। जब M F K एवं D से पहले L आ जाए तो L silent हो जाता है, इसको भी नोट कीजिए। अब चलिए अगले रूल पर चलते हैं। पांचवा रूल में है N से पूर्व K आ जाए तो K silent रहता है। N से पहले K आ जाए, एग्जाम्पल देखिए KNOW, तो N से पहले K आया इसीलिए K silent हो जाएगा और इसको पढ़ेंगे नो। KNIGHT, इसको देखिए N से पहले K आ गया तो K silent हो गया, इसको पढ़ेंगे नाइट, इसका अर्थ होता है योद्धा। अगला है इसको पढ़ेंगे नाइफ, N से पहले K है, नाइफ चाकू। फिर देखिए इसको पढ़ेंगे नॉक, के N से पहले K है, KNOCK knock. तो इस प्रकार से ये पांचवा रूल है, इसको भी नोट कीजिए। अब चलिए अगला रूल पढ़ते हैं। अब अगला रूल में है N से पहले G आ जाए तो G silent रहता है। N से पहले अगर G आ जाए तो G silent रहता है, इसको भी नोट कीजिए। एग्जाम्पल देखिए RESIGN, इसको पढ़ेंगे रिजाइन, रिजाइन। अब यहाँ पर देखिए G आ गया तो G silent, resign. यहाँ पर देखिए इसको पढ़ेंगे डिजाइन, यहाँ पर G silent है, डिजाइन। इसको क्या पढ़ेंगे, इसको तो आप लोग जानते होंगे साइन, G silent है, SIGN, इसको पढ़ेंगे साइन। इसको रीन पढ़ेंगे, REIGN, इसको पढ़ेंगे रीन, G silent है। अब अगले रूल पर चलते हैं। अब अगला रूल देखिए, यदि किसी शब्द के, किसी words के अंत में, किसी वर्ड के अंत में GH या GHT रहे, किसी शब्द के अंत में GH या GHT रहे तो इसमें GH silent रहता है, GH silent रहता है। ये एग्जाम्पल समझते हैं। हाई, यहाँ पर देखिए HIGH, तो यहाँ पर GH silent हो गया, इसको पढ़ेंगे हाई। नेक्स्ट में देखिए THIGH, इसमें भी GH silent, last में है GH, इसको पढ़ेंगे थाई। यहाँ देखिए THROUGH, इसमें भी GH last में है, अंत में है, इसको पढ़ेंगे थ्रू। यहाँ पर देखिए BOUGHT, यहाँ पर है अंत में GHT, तो GH silent रहेगा, इसको पढ़ेंगे बॉट। इसको पढ़ेंगे CAUGHT, cot. अगला देखिए THOUGHT, thought, GH silent है। अब इसको भी नोट कर लीजिए। अब चलिए अगले रूल पर चलते हैं। यदि किसी words में G से पहले D आ जाए, G से पहले अगर D आ जाए तो D silent हो जाता है। जैसे देखिए BRIDGE, G से पहले D आ गया तो ये D silent हो जाएगा, इसको पढ़ेंगे ब्रिज, ब्रिज। अगला देखिए BUDGET, तो यहाँ पर G से पहले D है तो D silent, इसको पढ़ेंगे बजट।
यहाँ देखिए LEDGER, यहाँ जी से पहले डी है तो D silent, इसको पढ़ेंगे लेजर। यहाँ पर EDGE, तो यहाँ पर डी आ गया जी से पहले तो D silent, इसको पढ़ेंगे एज। यदि किसी words में जी से पहले डी आ जाए तो D silent रहता है। चलिए इसको भी नोट कीजिए। अब अगले रूल पर चलते हैं। अब देखिए लास्ट रूल है, यदि किसी शब्द के अंत में TEN रहे, शब्द के अंत में TEN रहे तो उसमें T silent रहता है, केवल T silent रहता है। इसको भी नोट कीजिए। एग्जाम्पल देखिए OFTEN, यहाँ शब्द के अंत में देखिए यहाँ पर TEN है तो इसका T हो जाएगा साइलेंट, इसको पढ़ेंगे ऑफन। यहाँ देखिए LISTEN, अंत में TEN है तो T इसका साइलेंट हो जाएगा, इसको पढ़ेंगे लिसन। इसमें देखिए SOFTEN, last में TEN है तो T silent होगा, इसको पढ़ेंगे सॉफन। चलिए अगले रूल पर चलते हैं। अब देखिए इसमें क्या है कि Q जो है कभी अकेला नहीं आता, Q कभी अकेला नहीं आता, हमेशा U के साथ आता है और Q U मिलाकर इसका ध्वनि जो होता है को उच्चारण होता है। जैसे एग्जांपल देखिए QUICK, इसको पढ़ेंगे क्विक, क्विक। QUEEN, इसको पढ़ेंगे क्वीन, क्वीन, को वो का ध्वनि। इसको QUILL, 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 quilt, समझ गए। तो इस प्रकार से ये प्रोनाउंसिएशन था जिसमें साइलेंट वर्ड के बारे में हमने पढ़ा। अब कुछ ऐसे भी words हैं जिसमें कोई रूल नहीं है परंतु वो साइलेंट होते हैं, चलिए उसको भी जान लेते हैं। इन words को देखिए, इसमें कोई नियम नहीं है परंतु इसमें देखिए साइलेंट वर्ड है। इसको पढ़ेंगे our, H silent है, इसको पढ़ेंगे एयर, इसमें भी एच साइलेंट है, और इसको पढ़ेंगे ऑनर, इसमें भी एच साइलेंट है। ये एच साइलेंट था। अब C silent को समझते हैं, जब C silent आता है किसी words में। अब इन words को देखिए SCENT, इसको पढ़ेंगे सेंट, इसमें C silent है। नेक्स्ट है सीन, SCENE, इसमें भी C silent है, इसको पढ़ेंगे सीन। GUARD, इसको पढ़ेंगे गार्ड। GUEST, guest, इसमें और इसमें you silent है। यहाँ देखिए WRAP, इसको पढ़ेंगे रैप, W silent है। ANSWER, answer पढ़ेंगे आंसर, इसमें भी W silent है। WRONG, इसको पढ़ेंगे रॉन्ग, इसमें भी W silent है। तो इस प्रकार से आज की इस वीडियो में हमने silent words के बारे में जाना। अगर ये वीडियो आपके काम का था तो इस वीडियो को लाइक करें। अगर आप वाकई में इंग्लिश सीखना चाहते हैं, आपको जुनून है इंग्लिश सीखने का, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट में लिखें कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।